आज मुझे यहां 104 साल की उम्र की Maa Kunwar Bai का आशीर्वाद प्राप्त करने का सौभाग्य मिला। जो लोग अपने आप को नौजवान मानते हैं वो जरा तय करें, क्या उनकी सोच भी जवान है क्या? मैं ये इसलिए कह रहा हूं कि 104 साल की Maa Kunwar Bai न टीवी देखती है, न अखबार पढ़ती है, न वो पढ़ी लिखी मां है, दूर सुदूर गांव में रहती है। और उसको पता चला कि देश के प्रधानमंत्री कहते हैं कि शौचालय बनाओ। बस इस मां के कान में पड़ गया, उसने अपनी बकरियां बेच दी और शौचालय बना दिया। 104 साल की मां के मन में विचार, यही हिंदुस्तान के बदलाव का संकेत दे रहा है। देश बदल रहा है, इसका सबूत दूर सुदूर गांव में बैठी हुई मेरी एक आदिवासी 104 साल की मां जब शौचालय बनाने का संकल्प करे, और संकल्प करे इतना ही नहीं, पूरे गांव वालों को शौचालय बनाने के लिए मजबूर करे, इतना ही नहीं, गांव में अब कोई भी व्यक्ति खुले में शौचालय नहीं जाएगा, ये पक्का करवा ले, इससे बड़ी प्रेरणा क्या हो सकती है। मैं आज देशवासियों को कहता हूं, मैं मीडिया वालों से भी प्रार्थना करता हूं कि मेरा ये भाषण नहीं दिखाओगे तो चलेगा, लेकिन मेरी ये Maa Kunwar Bai की बात जरूर देश को बताना। यही तो बातें हैं जो समाज की ताकत बनती है।